दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके इस अपने यूट्यूब चैनल रजाइन टीला में और दोस्तो आज की इस वीडियो में एक बहुत ही जबरदस्त पीवीसी सिलिंग का डिजाइन आपको दिखाने वाला हूँ यहां पर आप देख सकते हैं बीच वाला डिजाइन बहुत ही जबरदस्त पीजाइन तयार किया है तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहना यहां पर आप देख सकते हैं चारों तरफ हमने यह ब्राउन कलर का इसमें बॉर्डर दिया है जो की 15-15 इंच का हमने बॉर्डर यहां पर दे रखा है इसमें 3 इंच की हमारी कॉप यानि इस्ट्री प्लाइट जो हो आएगी और लाइटिंग वगारा ओन करके भी आपको दिखाऊंगा यहां पर आप देख सकते हैं यह एक एक्स्ट्रा जगा इसमें जो हो बची हुई थी तो जिसको हमने इस तरीके से कुछ कवर किया हुआ ह बाकि अंदर की तरफ यहीए और वाइट करें जो ह ऐस्ट्री प्लाइट जो हो इहां पर दी है तो जो आओन होने के बाद में कितनी जवर्दा स्लाइट जो हो लग रही है तो आप यहांप देख सकते हैं बाकि बॉर्डर के चारों तरफ आप सबसे पहले का प्युण जब बनाए हैं तो ये 33 भाई 33 का हमारे दो बॉक्से जो बने हुए जिसमें हमारा वाइट कलर का टेक्च्चर टाइप जो पैनल है वो दोस्तों दिया गया है और काफी अच्छा डिसाइन यहां पर जो हो बनाया गया है दोस्तों मैं गैरंटीर के साथ कहता हूं कि पूरे यूट कर के आपको दिखाओंगा सबस्ते पहले पूरी जान करें आप यहाँ पर देख सकते हैं ले सकते हैं कि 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 इस तरीके से हमने पैनल जो हो बना लगा लगाए हुए है अभी यहां पर यह पूरा स्युन्ह कर डिजाइन इक बारा आपको लाइट ऑन कर के जो हो दिखा देत यानि ये येलो इस टाइप जो आपको लाइट दिख रही है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और बॉक्सेज में जो हमने ब्लू कलर के लाइट दी है दोस्तों इसका कॉम्बिनेशन येलो कलर के साथ कितना जबरता सो जो हो आ रहा है दो हैंगिंग लाइट दी है इनको भी कि आ अगे आपको जलकर जहो दिखाऊँझा तो पोरा वीडियो को आखर तक देखते रहें और इसके बाद में आपको वॉल का डिजाइन दिखाऊगा कि सभी वॉल को हमने किस तरीके से जो हो पैनल से कवर किया है और बाद मैं भी जो है आपको प्राइस के बारे में बता यानि तीन बार ये लाइट जो हो अपना कलर जो हो चेंज करती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी जबर्दस ये सीलिंग जो हो लग रही है अब आपको फाइनली यहाँ पर मैं वॉल का डिजाइन आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर देखिए दो से तीन वॉल पर हमने ये मॉर पंक पैनल जो हो इंस्टॉल किया हुआ है और दोनों पैनल यहाँ पर आप देख सकते हैं एक तो हमारे ग्रीन कलर का पैनल आप देख रहे हैं मौर पंक पैनल दूसरा हमारा क्रिम कलर का पैनल है तो वॉल पर लगने के बाद में कितना जबरदस्त पैनल जो हो लग रहा है तो एक एक जगह को हमने बिलुकुल क्लॉजली मैपको दिखा रहा हूँ कितने जबरदस तरीके से कवर जो हो किया हुआ है यह आप दोस्तो डॉर के उपर जो आप जगह देख रहे हैं इसमें हमने एक बॉक्स जो हो दिया है और इस बॉक्स में तीन सी ओवी लाइट जो हो लगाई है जो कि काफी जबरदस जो हो इसको लुक दे रही है इसके बाद एक और वीडियो आएगा जो कि बेडरूम का होगा दोस्तो बेडरूम को भी बहुत अच्छे तरीके से जो हो डिजाइन किया गया है तो उसका वीडियो बहुत जल्द आने वाला है उसका वीडियो देखने के लिए दोस्तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक देदोंगा तो उसको भी जाकर आप चेक आउट जो हो कर सकते हैं यहाँ पर पिलर वागेड़ देख सकते हैं कितने जबरदस तरीके से पुरे पिलर को जो हो कवर किया गया है लगे हुए हैं दोस्तों वो करीम करलर के पैनल जो हो लगे हुए हैं अब आपको फाइनली मैं प्राइस के बारे में जो हो बता देता हूँ सबसे पहले यहाँ पर जो वॉल पर करीम करलर के पैनल लगे हुए हैं और ये wooden type shade में पैनल लगे हुए है और उपर scene वगएरा photos वगएरा लगने के बाद में कितनी जबरदस्त wall दिखाई दे रही है तो वो खुद आप देख सकते हैं अगर दोस्तों हमारा आपको work पसंद आता है आप work हमसे कराना चाहते हैं तो नीचे description box में मैंने आपको contact number दे दिया है आप हमसे contact जो हो कर सकते हैं दिल्ली गाजयवाद नौइडा गुडगाओं और चंडीगड पंजाब में मोहाली आप work जो हो करा सकते हैं इन 4-5 cities में आप जो हो work करा सकते हैं सभी जगा हमारी service जो हो available है तो अगर आप work कराना चाहते हैं और आप चाहे bedroom को design कराना चाहें या आपको जो ही दोस्तो guest room वगएरा है या आपके जो भी कुछ घर में इंटीर आपको कराना है तो उसके लिए आप हमसे contact कर सकते हैं निचे description box में मैंने contact number दे दिया है या screen पर जो आपको contact number दिखाई दे रहा है तो उस पर directly आप call करके हमें contact कर सकते हैं आपका 100% work जो हो किया जाएगा तो आपने पूरा work हमारा देख लिया है finishing के साथ में total कितनी जबरदस तरीके से proper finishing के साथ में work किया गया है सब कुछ आप देख सकते हैं finally price के बारे मैं आपको बता देता हूँ अगर इस तरीके की PVC ceiling अगर आप कराना चाहते हैं तो 120 रुपए पर square foot के हिसाब से आप PVC ceiling जो हो करा सकते हैं बहुत ही जबरदस तरीके से आपका काम जो हो किया जाएगा अब wall के बारे मैं आपको बता देता हूँ कि जो अभी मैं आपको price बता रहा हूँ तो वो केवल अभी के लिए हैं यानि आप मान के चलें कि 10-15 दिन के अंदर अंदर की rate आपके होंगे लेकिन अगर आप 10-15 दिन के बाद इस वीडियो को देख रहे हैं तो ध्यान दे कि वीडियो जो है वो कब अपलोड किया गया है जो उसमें price बताए गये हैं वो कब के हैं तो ऐसा होता है कि हर 10-15 दिन में PVC पैनल के rate गटते बढ़ते रहते हैं तो इस वाज़ा से हमारे rate जो हो different होते हैं तो उसके लिए आप क्या करें उसमें आपको rate का पता चलेगा फिलहाल ये वर्क आपको कैसा लगा वो कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अपने सभी रिलेटिवस को इस वीडियो को शेयर करके दोस्तों उनको चैनल सबस्क्राइब करने के लिए बोलें और जो है उनको भी पता की पता चल पाए कि जो पीवीसी स्टीलिंग है वो होने के बाद में कितनी जबरदस्त जो है वो लगती है